हेलो एवरीवन, आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ two colour new sweater design. चलिए ये डिज़ाइन कैसे बनाते बना के देखते हैं। डिज़ाइन बनाने से पहले आप सबसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ फ्रेंड लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये डिज़ाइन बनाने के लिए देखिए मैंने इसमें नौ नंबर सिलाई यूज़ किया। ये देखिए नौ नंबर सिलाई मैंने यूज़ किया क्योंकि ये मोटा वूल है, इसलिए इसको नौ नंबर सिलाई से ही इसको बीनना है। और ये ट्वेल्व ट्वेल्व प्लस करके आपको फंदा लेना होगा और दो साइड में दो स्टिच वाला फंदा लेना। तो आपको जितना फंदा लेना है ट्वेल्व ट्वेल्व प्लस करके ले लीजिए। देखिए कितनी सुंदर फ्लावर डिज़ाइन आपको बनके तैयार हो जाएगा। तो डिज़ाइन की पहली सिलाई है, ध्यान से देखिए। तो देखिए डिज़ाइन की पहली सिलाई है, पहली सिलाई में हमें क्या करना है, ये स्टिच वाला फंदा है, इसको बिना बुनाई ले लिया। अब देखिए यहाँ से हमारे डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, धागा आगे की साइड लाया मैंने, एक दो तीन चार, चार फंदा मैंने उल्टा बीना। अब देखिए चार फंदा उल्टा बीनने के बाद धागा हमें पीछे लेके जाना है। अब दो फंदा को एक फंदा बनाना है। तो देखिए ये आगे की साइड से ये दो फंदा, ये देखिए एक, ये दो, ये दोनों फंदा आगे की साइड से ऐसे ही एक इसमें लेना है। अब ये दो फंदा को एक साथ बीन दूँगी तो एक फंदा मेरा कम हो गया। देखिए ये कम हो गया, ये फंदा आप उठाएँगे हम इसमें। तो देखिए एक जाली डाल देंगे, ये जो फंदा कम हुआ ये फंदा बढ़ा दिया। तो एक सीधा फंदा बीना, देखिए एक फंदा इसमें कम कर दिया, एक फंदा बढ़ा भी दिया। अब फिर से देखिए इधर एक फंदा कम करूँगी तो कैसे करूँगी, एक बढ़ा भी दूँगी तो इसमें और एक जाली बनेगा। तो देखिए ऐसे पहले इसको धागा को ऐसे देखिए इसको ऊपर से घुमा लेंगे, धागा हमारे पीछे की साइड है। ये देखिए एक जाली हो गया। अब ये दो दो फंदे को देखिए ऐसे इस सिलाई में ले लिया। अब ये दोनों फंदे को ऐसे एक साथ बीन दूँगी पीछे की साइड से। देखिए एक फंदा हम कम कर दिया, एक फंदा बढ़ा भी दिया। अब धागा आगे की साइड लाया। अब तीन फंदा उल्टा बीनना है, एक दो ये तीन। देखिए यहाँ से लेकर ये स्टिच वाला फंदा इसको छोड़ के देखिए एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। तो यही बारह फंदे को आगे रिपीट करूँगी। यही बारह फंदे में मेरा एक डिजाइन बनता है। तो एक डिजाइन की बन गया। अब देखिए फिर से यहाँ से शुरू करूँगी।
एक, दो, तीन, ये चार, चार फंदा उल्टा बीना। फिर से देखिए यहाँ से तीन फंदा उल्टा था और चार फंदा इसमें बीना, तो ट्वेल्व इसमें बारह फंदा की डिजाइन है, तो चार फंदा मैंने उल्टा बीना। अब फिर से देखिए धागा पीछे ले गया। अब एक, ये दो, दो फंदा की आगे से ऐसे ही सिलाई घुसाएंगे। देखिए अब दो फंदा एक फंदा बना दिया। अब एक जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, फिर से एक जाली डालेंगे। अब दो फंदा एक साथ बीनना है। देखिए एक, ये दो, दो फंदा इसमें ले लिया। अब ये दो फंदा को एक साथ बीन दिया। देखिए अब धागा आगे किया, तीन फंदा फिर से उल्टा बीनना है, एक, दो, ये तीन। तो मेरा दो डिजाइन यहाँ तक बन के बन गया। अब देखिए लास्ट में अब फिर से एक, दो, तीन, ये चार, चार फंदा बीना। अब धागा हमें पीछे की साइड लेना है। अब ये दो फंदा को एक फंदा बना दिया, दो फंदा को एक फंदा बनाया। अब लास्ट का एक है, इसको जाली डाल देंगे। तो इसी तरह से आपको बनाते जाना है। ट्वेल्व फंदा कर करके आपको, जैसे मैंने इसमें ट्वेल्व फंदा बनाया, फिर से ट्वेल्व फंदा बनाया, इसी तरह से पहले सिलाई आपको कंप्लीट करना है। तो रो वन हमारे कंप्लीट हो गया। अब रो टू उल्टा साइड, उल्टा साइड में इसमें जितना फंदा है सारे फंदों को उल्टा उल्टा ही बीनना है। देखिए जितनी इसमें फंदा है, कोई भी फंदे को आपको जाली वाले कुछ नहीं डालना है। ये देखिए जो जाली वाला फंदा है उसको भी आपको उल्टा बीन लेना है। और उल्टा साइड में जितना फंदा आएगा फ्रेंड्स, हर बार आपको उल्टा साइड से उल्टा ही बीन लेना है। ये देखिए जाली वाला फंदा है, इसको भी बीना। रो टू आपको इसी तरह से कंप्लीट करना है। ये टू रो हमें इसी तरह से बीनना है। देखिए रो टू कंप्लीट हो गया। अब रो थ्री सीधा साइड, अब ध्यान से देखिए थ्री रो सीधा साइड है। अब ये स्टिच वाला फंदा है, इसको देखिए ऐसे खोल लिया। अब धागा आगे की साइड किया। देखिए पहले हमने तीन फंदा उल्टा बीना था, चार फंदा उल्टा बीना था, अब तीन फंदा उल्टा बीनना है। तो देखिए एक, दो, ये तीन, तीन फंदा उल्टा बिना। अब देखिए अब धागा पीछे, पहले चार फंदा बिना था, अब तीन फंदा बिना, ये एक फंदा हम इधर रहने दिया। अब देखिए ये फंदा के साथ ये जो हमारे सीधा फंदा दिख रहा है, ये दो फंदा देखिए, एक ये दो, दो फंदा एक साथ लेना है और पीछे से इसको बीन देना है, सीधा बीना। देखिए अब एक जाली डालना है। ये देखिए धागा को ऐसे ऊपर से घुमा के लिया। अब ये जाली वाला फंदा है, इसको लेकर एक दो तीन, तीन फंदा बीना। अब इस साइड में भी जाली डालना है, फिर एक जाली। अब ये दो फंदे को ऐसे लेना है, अब ये दोनों फंदे को पीछे से बीन देना है। ये देखिए दो साइड में दो जाली आ गया। अब फिर से धागा आगे किया, एक ये दो, पहले तीन फंदा था, अब दो फंदा बीना। अब देखिए इसमें चार फंदा था, अब तीन फंदा हो जाएगा। एक दो ये तीन। अब तो देखिए टोटल कितना फंदा बना हमारे, एक दो तीन चार पाँच। अब पांच फंदा हमारे बीच में उल्टा हो गया। अब धागा पीछे, अब देखिए एक उल्टा फंदा इधर छोड़ा क्योंकि ये सीधा फंदा के साथ बीनना है। दो फंदा एक साथ बीना। अब एक जाली, जाली के साथ देखिए एक दो तीन, तीन फंदा सीधा बीना। अब फिर से एक जाली डाला, अब ये दो फंदा एक साथ लिया। अब ये दोनों फंदे को देखिए बीन दिया। अब धागा फिर से आगे लाया, पांच फंदा बीच में उल्टा बीनना है। एक दो तीन चार ये पांच, पांच फंदा उल्टा बीना, धागा पीछे। ये देखिए एक उल्टा फंदा और एक ये सीधा फंदा, ये दो फंदा को एक साथ लेना है और इसको बीन दिया। अब एक जाली डालेंगे, जाली के साथ देखिए एक ये दो, दो फंदा सीधा बीना। तो रो टू हमारे देखिए रो थ्री कंप्लीट हो गया। रो फोर उल्टा साइड, उल्टा साइड में पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बनाना है। इसको आपको पहले बोला, बोला था, इसमें कोई भी फंदा आपको स्लिप नहीं करना, सारे फंदे को उल्टा उल्टा बना लेना है। फोर्थ रो इसी तरह से बनाना है, पूरा सिलाई उल्टा उल्टा। देखिए फोर रो हमारे कंप्लीट हो गया।
रो फाइव सीधा साइड। ये स्टिच वाला फंदा है, इसको खोल लिया। अब धागा आगे किया, तीन फंदा उल्टा बीना था, अब दो फंदा उल्टा बीना है, एक, ये दो, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक उल्टा फंदा है और एक ये सीधा फंदा है। ये दो फंदे को एक साथ बीन देना है, दो फंदा एक साथ बीना। अब एक जाली, अब देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदा सीधा बीना, एक जाली। अब ये दो फंदा को एक साथ बीनना है, दो फंदा एक साथ बीना, दो फंदा एक साथ बीना। अब धागा आगे, अब बीच में तीन फंदा उल्टा बीनना है। पहले पांच फंदा था, अब तीन फंदा हो गया। अब धागा पीछे, देखिए एक सीधा फंदा है और एक उल्टा फंदा है, ये दोनों एक साथ बीन देना है। अब एक जाली डालेगा, जाली के साथ देखिए एक, दो, तीन, चार, ये पांच, पांच फंदा बीना, फिर से एक जाली डालेगा। अब देखिए एक ये सीधा फंदा है, एक उल्टा फंदा, दोनों फंदे खोल लिया। अब ये दो फंदे को एक साथ बीन दिया। अब फिर से धागा आगे लाया, अब तीन फंदा फिर से उल्टा बीना। अब धागा पीछे, अब ये देखिए ये दो, एक ये उल्टा फंदा है, एक सीधा फंदा है। अब आगे की साइड से देखिए ये दो फंदा को एक फंदा बना दिया। अब एक जाली डाला, एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा बिना। तो देखिए हमारे फाइव रो कंप्लीट हो गया। अब रो सिक्स उल्टा साइड, उल्टा साइड में पूरा सिलाई आपको उल्टा उल्टा बनाना है, इसमें कोई भी फंदा नहीं करना है, सारे फंदे को उल्टा उल्टा बीन लेना है। ये देखिए ये सिक्स रो हमारे कंप्लीट हो गया। उल्टा साइड में पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बना लिया। तो सेवेंथ रो सीधा साइड में देखिए एक स्टिच वाला फंदा है, इसको बिना बुना ले लिया। अब धागा आगे किया, एक फंदा उल्टा, अब धागा पीछे। अब देखिए एक सीधा फंदा और एक उल्टा फंदा, ये दो फंदे को आगे की साइड से बीना। अब एक जाली, देखिए जाली के साथ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, ये सात, सात फंदा बीना। अब एक जाली, अब ये दो फंदे को खोल लेंगे, ये दो फंदा एक साथ इसको बीन दिया। ये देखिए अब बीच में एक फंदा उल्टा बीना, धागा पीछे, एक उल्टा और एक सीधा फंदा, दो फंदा एक साथ बीना, एक जाली। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, ये सात, सात फंदा बीना। अब एक जाली, देखिए इसको खोल लिया दो फंदा को। अब दो फंदे को एक फंदा बना दिया। अब बीच में एक फंदा उल्टा, अब धागा पीछे, एक उल्टा फंदा और एक ये देखिए सीधा फंदा आ रहा साइड में। ये दो फंदा एक साथ लेना है और इसको बीन देना है। अब एक जाली, एक, दो, तीन, चार, सेवेंथ रो हमारे कंप्लीट हो गया। अब रो एट उल्टा साइड, उल्टा साइड में पूरा सिलाई आपको उल्टा उल्टा ही बना लेना है। इसमें भी कोई भी फंदा आपको कुछ भी नहीं करना, बस उल्टा उल्टा पूरा सिलाई आपको बनाना है। एट रो इसी तरह से बनाना है। देखिए एट रो मेरा पूरा सिलाई मैंने उल्टा उल्टा बीन लिया। अब रो नाइन्थ सीधा साइड, नाइन्थ रो में देखिए क्या करना है, ये स्टिच वाला फंदा है, इसको बिना बना ले लेना है। अब यहाँ से लेकर हमारे यहाँ तक सिक्स छह फंदा सीधा बीन लेना। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये छह, छह फंदा बनाया। देखिए अब ये बीच में आ रहा है हमारे, ये जो बीच में आ रहा है यहाँ से हमारा अब डिजाइन स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए अब इसमें मैं दूसरा कलर लगाऊंगी। रो नाइन्थ सीधा साइड है, देखिए ये स्टिच वाला फंदा है, स्टिच वाला छोड़ के एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, छह फंदा बीना। अब देखिए हमें क्या करना है, ये जो फंदा, ये जो जाली दिख रही है, ये सारे जाली में से एक एक फंदा निकालेंगे। तो देखिए पहला हमें ये जाली, पहला जाली में से एक फंदा बनाऊंगी। ये देखिए ये जाली में से एक फंदा बनाया, ये देखिए। अब इस फंदे को क्या करना है, इसको सीधा बीन देना है।
देखिए ये फंदा बनाया और इसको सीधा बीन दिया। अब देखिए अब ये जाली में से भी एक फंदा निकालूंगी। ये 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 जाली में से भी एक फंदा निकाले। अब इसको सीधा किया। अब इसको सीधा बीनना है, इसको सीधा बीना। अब ये जाली में से भी एक बनाऊंगी। ये देखिए ये जाली में से भी एक बनाया। ये तीन हो गया और एक बनाएंगे। ये देखिए एक दो तीन चार, ये चार बनाया, एक दो तीन चार बनाया। ये बीच वाला है, इसको एक फंदा सीधा बीना। अब फिर से देखिए एक दो तीन चार, अब इसमें से भी चार फंदा बन-, बनाना है। देखिए ये बहुत ही सुंदर डिजाइन है फ्रेंड्स। देखिए एक फंदा बनाया, अब इसको भी सीधा बीना, इसको सीधा बीना। अब इसमें से एक फंदा बनाना है। देखिए चार फंदा इसमें से बनाया। टोटल हमारे नौ फंदा। देखिए एक दो तीन ये चार, चार इस साइड बनाया, चार इस साइड बनाया, तो आठ फंदा हो गया। अब एक बीच में सीधा फंदा बीना। तो देखिए अब इसको ऐसे ही घुमा दिया, उल्टा साइड लाया। अब ये नौ फंदा आपको गिन के लेना है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ, ये नौ। ये नौ फंदा आपको उल्टा साइड से नौ फंदा एक साथ लेना है। अब ये नौ फंदा को उल्टा बीनना। देखिए नौ फंदा एक साथ बीन दिया। अब फिर से इसको धागा को ऐसे ही आगे की साइड घुमाएंगे कि आगे की साइड लाया, ये नौ फंदा को एक साथ बीन दिया। अब इसको वाइट धागा से सीधा बीन दूंगी। ये देखिए ये हमारे कितनी सुंदर डिजाइन देखिए बनके तैयार हो गया। अब फिर से यहाँ से हमारे कितने बीनना है, पांच फंदा। तो देखिए एक दो, तीन, चार, ये पाँच। देखिए पाँच फंदा सीधा बिना। तो यही ट्वेल्व रो का डिजाइन। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। देखिए ये बारह फंदे की डिजाइन है। अब यहाँ से फिर से हमारे ये डिजाइन शुरू हो गया। अब सिक्स फंदा फिर से सीधा बीनना है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये छः, छह फंदा बीना। देखिए इसके बराबर है, ये बीच में आ रहा है। अब फिर से हमें वैसे ही बनाना है, इस साइड में चार, इस साइड में चार बीनना है। तो देखिए एक फंदा बीना, इसको सीधा बीन दूंगी, इसको सीधा बीना। अब इसमें से फिर से एक फंदा बनाऊंगी, दो फंदा हो गया, ये तीन फंदा हो गया, चार फंदा, इसको इस, इसको सीधा बीनना है। अब ये बीच वाला एक फंदा देखिए, एक फंदा इसको बीना, एक दो तीन चार बीना, तो एक सीधा बीना, इसको सीधा बीना, सीधा बीना। इसी तरह से आपको ये डिजाइन बनाना है। देखिए ये नौ फंदा हो गया। अब इसको पीछ उल्टा साइड लेना है, देखिए घुमा के। अब ये जो नौ फंदा दिख रहा है, ये नौ फंदा को एक साथ एक फंदा बनाना है। नौ फंदा को एक फंदा बनाया। अब इसको फिर से आगे की साइड लाना है। अब ये फंदे को सीधा बीन देना है। देखिए इसको सीधा बीन दिया।
अब फिर से देखिए, आपको यहाँ से पांच फंदा सीधा बीनना है। एक, दो, तीन, चार, ये पांच, पांच फंदा सीधा बीना। अब ये रिपीट पैटर्न हमारे शुरू हो गया। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये छः, यहाँ से छह फंदा बनाया। अब देखिए फिर से आपको ऐसे ही बनाना है जैसे हमने ये दोनों में बनाया वैसा ही इसको भी बीनना है। एक फंदा बीना, दो, तीन, चार, लास्ट में हमारा चार आया तो मैंने चार ही बीन दिया। अब धागा पीछे की साइड लेना है, चार है और ये देखिए लास्ट में ये बीच वाला फंदा है, इसको भी सीधा बीनना है। अब धागा पीछे की साइड लाया, ये पांच फंदे को एक फंदा बनाना है। अब फिर से इसको आगे की साइड लाया, अब ये एक फंदे को सीधा बीन देना है वाइट फंदे से। तो देखिए यही हमारे नाइन्थ रो का डिजाइन है, नाइन्थ रो कंप्लीट हो गया। अब रो टेन उल्टा साइड, उल्टा साइड से देखिए पूरा सिलाई आपको उल्टा उल्टा बनाना है। और ये जो आपको रेड वाला धागा है इसको भी साथ साथ लेके चलना है। ये पूरा सिलाई आपको उल्टा ही बनना है फ्रेंड्स। ये देखिए ये वाइट जो रेड वाला है इसको हम साथ लेके चलेंगे। बहुत ही इजी है फ्रेंड्स। ऐसे ही पूरा सिलाई आपको कंप्लीट करना है। और ये जो रेड वाला धागा है इसको भी साथ साथ लेके चलना है, क्योंकि ये धागा फिर से हमें बिनना है। और यही ट्वेल्व रो की डिजाइन है, इसी को बार बार आपको रिपीट करना है।
अब देखिए ये ट्वेल्व रो मेरे कंप्लीट हो गया। अब ये जो डिजाइन हमारे यहाँ बना है, अब ये डिजाइन हमारे इसमें बनेगा। तो ये एक सिलाई और बना के दिखा देती हूँ ताकि आपका कोई कंफ्यूजन ना रहे। ध्यान से देखिए। तो देखिए अब इलेवन रो है, इलेवन रो में देखिए ये डिजाइन जो मेरा इधर बना है, अब ये बीच में बनेगा। तो ध्यान से देखिए कैसे बनेगा। अब ये स्टिच वाला फंदा है, इसको बिना बुनाई ले लिया। अब एक फंदा में सीधा बीनूंगी। अब एक जाली, अब देखिए एक, ये दो, दो फंदा खोल लिया। अब ये दो फंदा को एक साथ सीधा बीना। अब धागा आगे लाया। अब देखिए अभी सात फंदा हमें उल्टा बनाना है। तो देखिए एक, दो, तीन, ये बीच वाला हो गया, दो साइड में तीन तीन और बीच में एक, तो सात फंदा हो जाएगा। चार, पाँच, छ, ये सात, सात फंदा हो गया उल्टा। अब देख धागा पीछे ले जाना है। अब देखिए ये बीच में जो है ये दो फंदा को एक साथ करना है, दो फंदा एक साथ बीना, एक जाली, इसको सीधा बीना, फिर से एक जाली, अब एक, ये दो, दो फंदा खोल लिया। अब ये दोनों फंदे को एक साथ सीधा बीना। अब फिर से धागा आगे लाया। अब सात फंदा उल्टा बीनना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। अब धागा पीछे, एक, ये दो, दो फंदा एक साथ बीना, एक जाली, ये सीधा और एक जाली, दो फंदा एक साथ बीना। अब फिर से लास्ट का एक, दो, तीन, चार, चार फंदा उल्टा बीना। अब ये उल्टा साइड है, पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बनाना है। इसमें पहले भी आपको बताई थी। ट्वेल्व रो ऐसे बनाना है। ट्वेल्व रो पूरा मैंने उल्टा उल्टा बीना। रो थर्टीन है, सीधा साइड है, स्टिच वाला फंदा है। एक, दो फंदा सीधा बीना, एक जाली। अब ये दो फंदा एक साथ बीनना है।
अब बीच में सात फंदा था, अब पांच फंदा हो गए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदा उल्टा बीना, धागा पीछे। ये देखिए ये अब हमारे सीधा फंदा आ रहे हैं। ये दो फंदा एक साथ बीनना है। अब एक जाली, एक, दो, तीन फंदा सीधा बीना जाली के साथ, फिर से एक जाली, एक, दो, दो फंदा उल्टा। अब धागा आगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदा उल्टा। अभी दो फंदा देखिए एक साथ बीना, ये सीधा वाला। अब एक जाली के साथ देखिए, एक, दो, तीन फंदा बीना, एक जाली। अभी दो फंदा एक साथ बीना, धागा आगे लाया, लास्ट का तीन फंदा उल्टा बीना। ये थर्टीन रो उल्टा साइड पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बनाना है। थर्टीन रो पूरा सिलाई मैंने उल्टा उल्टा बना लिया। अब फोर्टीन रो सीधा साइड स्टिच वाला फंदा है, एक, दो, तीन, तीन फंदा बीना, सीधा बीना। अब एक जाली के साथ देखिए, एक, ये दो, दो फंदा एक साथ बीना, धागा आगे, एक, दो, तीन, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदा एक साथ बीना, एक जाली, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक जाली, दो फंदा एक साथ बीना, धागा आगे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, दो फंदा एक साथ, दो फंदा एक साथ बीना। ये देखिए अब इसका रॉन्ग साइड पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बनाना है।
तो देखिए रॉन्ग साइड में पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बना लिया। अब आई सीधे साइड, ये देखिए ये आखिरी सिलाई है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदा बीना, एक जाली, दो फंदा एक साथ बीना, एक फंदा उल्टा। अब धागा पीछे, ये दो फंदा एक साथ बीना। अब ये जाली के साथ जब तक इसमें नौ फंदा ना हो जाए तब तक आपको बीनना है। तो देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात फंदा हो गया। ये एक जाली का आठ है और ये एक जाली नौ फंदा। देखिए हमारे नौ फंदा बन गई। इसी को आपको बार बार रिपीट करना है। एक फंदा उल्टा, फिर से देखिए ये दो फंदा एक साथ बीना। इसी तरह से ये सिलाई कंप्लीट करना है। ये सिलाई देखिए ऐसे कंप्लीट हो गया। अब उल्टा साइड है, पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बनाना है उल्टा साइड से। एटीन रो हमारे कंप्लीट हो गया। अब नाइनटीन रो सीधा साइड देखिए, अब हमारे ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो ये बीच वाला है तो स्टिच वाला इसको बीन लिया। अब एक फंदा इसको सीधा बीना। अब देखिए वही जो हमने पहले बनाई थी इसी को रिपीट करना है। ये सारे फंदे में से एक एक फंदा निकालने हैं। जैसा हमने उसमें बनाया था वैसा ही सेम टू सेम बनाना है। देखिए ऐसे ही निकालना है। अब इस तरफ से जितना फंदा रेड का होगा सारे रेड फंदे को ऐसे बीन देना है। और फिर से आगे की साइड आना है। अब एक फंदे को इसको सीधा बीनना है वाइट धागा से। अब फिर से देखिए यहाँ से पांच फंदा हमें सीधा बीनना है। एक, दो, तीन, चार, ये पांच। फिर से अब डिजाइन शुरू हो गया। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये छः, छः फंदा बीना। आप देखिए फिर से ऐसे ही जैसे हमने इसमें बनाया वैसे ही आपको डिजाइन बनाना है।
तो देखिए ऐसे ही हम जैसे हमने उसमें बनाया था वैसे ही इसमें बनाना है। ये सारे में से जो फंदा बनाया, नौ फंदा बनाया, ये नौ फंदा को ऐसे ही उल्टा से उल्टा बीन दिया, धागा आगे की साइड किया। अब इसको वाइट से सीधा बीन दिया। इसी तरह से आपको ये डिजाइन बनाना है। देखिए कितनी सुंदर डिजाइन आपका बनकर तैयार हो गया। आशा करती हूँ डिजाइन आपका समझ में आ गया। ये देखिए ये हमारे पहले इधर बना था, अब इसका बीच में बना है। अब फिर से इसको आपको रिपीट करना है, उल्टा साइड से पूरा सिलाई उल्टा उल्टा बनाना है। अब ये डिजाइन जो हमारे इधर बना है अब इसमें बनेगा, एक इसमें बनेगा, एक इस साइड में बनेगा। Thank you.